अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स, हमने Intellectual Disability का टॉपिक स्टार्ट किया हुआ है और अब तक हमने Intellectual Disability की definition, identification and diagnosis, classification और कुछ कॉमन टाइप्स डिस्कस की हैं। इस वीडियो में हम Intellectual Disability के कॉजेज़ डिस्कस करेंगे। Intellectual Disability के कॉजेज़ को बेसिकली दो ब्रॉड कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है। नंबर वन है जी Organic और Biological Causes and number two Psychological Causes. इसमें Organic या Biological Causes ज़्यादा ऑब्वियस और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, इसीलिए उन्हें हम ज़रा ज़्यादा डिटेल से डिस्कस करेंगे, जबकि as compare to Psychological Causes इतने इंपॉर्टेंट या इतने ऑब्वियस नहीं होते, इसलिए उन्हें हम ज़रा ब्रीफली डिस्कस करेंगे। तो पहले डिस्कस कर लेते हैं जी Organic या Biological Causes को। Organic या Biological Causes में फर्दर हम कैटेगरीज बना सकते हैं जी। नंबर वन है जी Genetic Problems, number two Infectiions, number three Sexually Transmitted Diseases and other diseases, number four Intoxications, number five Traumas, number six Metabolism and Endocrine Problems and number seven Tumours. ठीक है जी, ये फर्दर हम कुछ कैटेगरीज बना सकते हैं Organic या Biological Causes में। इन्हें हम एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहले जी Genetic Problems. Intellectual Disability की एक बड़ी ऑब्वियस वजह डिफेक्टिव जीन्स की ट्रांसमिशन और क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज़ हैं, यानी वालदैन से बच्चों में डिफेक्टिव जीन्स ट्रांसफ़र हुई हैं, उसकी वजह से डायरेक्टली Intellectual Disability हो सकती है, या फिर क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज़ आ गई हैं, उसकी वजह से भी Intellectual Disability हो सकती है। मिसाल के तौर पर डिफेक्टिव जीन्स के ट्रांसमिट होने से कौन-कौन सी ऐसी डिजीज़ हो जाती हैं जिनकी वजह से आगे Intellectual Disability के चांसेस बढ़ जाते हैं या ऑब्वियस हो जाता है। ठीक है जी। फॉर एग्जांपल मिसाल नंबर वन है जी P K U, phenylketonuria. Phenylketonuria दो रिसेसिव जीन्स की पेयरिंग से, यानी दोनों पेरेंट्स की तरफ से अगर जीन्स आएंगी तो फिनाइल कीटोनूरिया हो जाएगा। ठीक है जी। ये एक प्रोटीन मेटाबॉलिज्म की प्रॉब्लम है जिसमें फिनाइल एलेनाइन प्रोटीन को मेटाबोलाइज करने के लिए जो एक इम्पॉर्टेंट अमाइनो एसिड है उसकी प्रोडक्शन जो सी वो नहीं होती, जिसकी वजह से फिनाइल एलेनाइन बॉडी के अंदर एक्यूमुलेट कर जाता है और जब ये ब्रेन के अंदर एक्यूमुलेट करता है तो ब्रेन सेल्स को डैमेज करता है, और जब ब्रेन सेल्स डैमेज होंगे तो फिर आगे से सीजर्स और कई किस्म के और प्रॉब्लम्स जो उनसे वो पैदा हो जाएंगे फिनाइल कीटोनूरिया से। और ब्रेन सेल्स डैमेज होने से ऑब्वियस सी बात है कि Intellectual Disability पैदा होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। ठीक है जी। तो फिनाइल कीटोनूरिया एक रिसेसिव जीन्स की प्रॉब्लम्स है, प्रॉब्लम है जिसकी वजह से Intellectual Disability हो जाएगी।
उसके अलावा टे सेक्स डिसऑर्डर या जिसे हमने अमावरोटिक इडियोसी के नाम से पहले डिस्कस किया है, वो भी रिसेसिव जीन्स की पेयरिंग की वजह से, यानी पेरेंट्स से ट्रांसमिट होती हैं डिफेक्टिव जीन्स, दोनों पेरेंट्स से अगर वो जीन्स ट्रांसमिट होंगी तो फिर इंटेलेक्ट, अ, टे सेक्स डिसऑर्डर हो जाएगा, जिसकी वजह से आगे अल्टीमेटली Intellectual Disability हो जाएगी। इसे मैं पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ टे सेक्स डिसऑर्डर को कि, अ, एम्ब्रियो बनते वक्त जो एक्टोडर्मिक एक्टोडर्मल लेयर है वो उसकी मेल फॉर्मेशन हो जाती है, जिसकी वजह से बाद अज़ां ब्लाइंडनेस, डेफनेस और स्किन के बेतहाशा जो प्रॉब्लम्स हैं वो पैदा हो जाते हैं और उनकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो है बहुत कम होती है, दो तीन साल तक मैक्सिमम ज़िंदा रह पाते हैं। चंद ही लोग हैं जो पाँच छः या इससे कुछ ज़्यादा देर तक साल तक ज़िंदा रह पाएँ, ठीक है जी। और इसके अलावा एक डोमिनेंट जीन का डिसऑर्डर भी है जी, ट्यूबरस स्क्लेरोसिस। ये एक बड़ा रेयर किस्म का डिसऑर्डर है जो डोमिनेंट जीन्स की वजह से होता है, यानी जिसमें एक अकेली जीन्स भी अगर ट्रांसमिट हो जाए तो वो ये डिसऑर्डर पैदा कर देती है, ठीक है जी। आ, इसके अंदर भी बॉडी के अंदर बहुत सारे Tumours वगैरह बन जाते हैं ख़ास तौर पर, और वो बाद अज़ां वो ब्रेन के अंदर Tumours बन जाएं या स्किन के बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में, और इससे भी बहुत कई किस्म की जो प्रॉब्लम्स हैं वो पैदा हो जाती हैं और डेथ भी इस-, इससे वाकई हो जाती है आसानी से, और Intellectual Disability तो इसका एक ऑब्वियस, अ, आउटकम है, ठीक है जी। इसके अलावा क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज़ भी हैं जिनकी वजह से Intellectual Disability पैदा हो जाती है। मिसाल के तौर पर डाउन सिंड्रोम, ये जिसे हमने पहले मंगोलिज्म भी कहा है, तो मंगोलॉइड्स में या डाउन सिंड्रोम के जो पेशेंट्स होते हैं उनमें फोर्टी सेवन क्रोमोसोम्स होते हैं। नॉर्मली, अ, ह्यूमन बींग्स के सेल्स में फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम्स होते हैं, ट्वेंटी थ्री पेयर्स होते हैं, जिनमें से ट्वेंटी टू पेयर्स को हम ऑटोसोम्स कहते हैं और ट्वेंटी थर्ड पेयर जो हमारी सेक्स या जेंडर को डिटरमिन करता है उसे हम सेक्स, अ, क्रोमोसोम या, अ, पेयर कहते हैं, ठीक है जी। अ, इसमें जो डाउन सिंड्रोम है इसमें ट्वेंटी थ्री पेयर्स में से ट्वेंटी फर्स्ट जो पेयर होता है उसकी ट्राइसोमी हो जाती है, यानी वो दो क्रोमोसोम का पेयर जो है वो तीन में कन्वर्ट हो जाता है, एक क्रोमोसोम जो है उस वो दो हिस्सों में डिवाइड हो जाता है और फोर्टी सिक्स की बजाय टोटल क्रोमोसोम जो है फोर्टी सेवन हो जाते हैं, जिससे बॉडी में कई किस्म के बिगाड़ पाए जाते हैं। फेशियल फीचर्स में चेंज आना तो एक बड़ी ऑब्वियस सी बात है उसमें, ठीक है जी। इसके अलावा कई Intellectual Disability से रिलेटेड जो इश्यूज़ हैं वो, अ, फोर्टी सेवन क्रोमोसोम्स पैदा होने की वजह से हो जाते हैं। इसमें बेसिकली ट्वेंटी फर्स्ट जो पेयर है उसकी ट्राइसोमी हो जाती है, तीन क्रोमोसोम बन जाते हैं, जोड़ा जो है उसकी बजाय दो की बजाय तीन वो हो जाते हैं, ठीक है जी। आ, इसकी अगर कोई फर्दर डिटेल पूछना चाहेगा तो मैं बाद में इसे एक्सप्लेन कर दूंगा कैसा, कैसे मुमकिन है या कैसे हो जाता है, ठीक है जी। आ, इसके अलावा डाउन सिंड्रोम के अलावा fragile X syndrome, fragile X syndrome में भी जो ट्वेंटी थर्ड यानी हमारी जेंडर को डिटरमिन करने वाला पेयर है, ए, उसमें जो एक्स क्रोमोसोम है, ऑब्वियसली हमारी जो जेंडर है, अ, अगर पेरेंट्स की तरफ से एक्स एक्स ट्रांसफ़र हुआ है तो लड़की होगी, और अगर एक्स वाई ट्रांसफ़र हुआ है तो लड़का होगा, जेंडर जो सी वो मेल होगी। लेकिन इसमें जो एक्स क्रोमोसोम है उस वो एक ख़ास किस्म की प्रोटीन प्रोड्यूस नहीं करती जो मेंटल ग्रोथ के लिए इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है जी। तो एक्स क्रोमोसोम से ये रिलेटेड क्योंकि डिजीज़ है इसे इसलिए फ्रेजाइल एक्स सिंड्रोम कहते हैं। फ्रेजाइल इसलिए कि इसमें एक, एक चेन है अमाइनो एसिड्स की जो बढ़ती जाती है बढ़ती जाती है, जिसकी वजह से एक्स क्रोमोसोम का साइज समझ लें कि बड़ा होने की वजह से ऐसे लगता है कि जैसे वो उसका एक जो हिस्सा है वो टूट जाएगा, ठीक है, उससे अलहदा हो जाएगा, ठीक है। वो बहुत ही कमज़ोर सा पार्ट उससे लगता है, फ्रेजाइल पार्ट होता है जो लगता है कि जैसे उससे अलहदा हो जाएगा, ठीक है जी। इसलिए इसे फ्रेजाइल एक्स सिंड्रोम कहा जाता है और एक्स क्रोमोसोम से रिलेटेड है इसलिए भी इसे फ्रेजाइल एक्स सिंड्रोम कहा जाता है। इसकी वजह से बहुत सारे जो हैं ऐसे इश्यूज आ जाते हैं जो अल्टीमेटली Intellectual Disability का बायस बनते हैं। इसके अलावा लाइनफेल्टर डिजीज़ है। लाइनफेल्टर डिजीज़ में भी जो पेशेंट है उसमें ट्राइसोमी हो जाती है। ट्वेंटी थर्ड जो पेयर है यानी जो जेंडर से रिलेटेड पेयर है उसकी ट्राइसोमी हो जाती है, और एक्स वाई की बजाय ये सिर्फ मेल्स में होता है। Fragile X syndrome male female दोनों में हो सकती है, लेकिन उसमें वो भी मेल्स में ज़्यादा होता है, ठीक है जी। लेकिन जो लाइनफेल्टर डिजीज़ है ये सिर्फ मेल्स का प्रॉब्लम है, जिसमें एक्स वाई की बजाय एक्स एक्स वाई जो पेयर बन जाता है, यानी ट्वेंटी थर्ड पेयर है उसमें बेसिकली तो एक्स वाई होना चाहिए और एक मेल की जो एक पहचान है या जो डिटरमिन करता है मेल होने को, लेकिन वहाँ जो एक्स क्रोमोसोम है उसकी वो डुप्लीकेट एक बन जाता है या उसके वो दो हिस्से होकर एक्स क्रोमोसोम जो है उसका पेयर बन जाता है एक्स एक्स वाई। इसकी वजह से फेमिनाइन लाइक कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो पैदा हो जाती हैं। कॉमनली आप इन्हें she mail या ट्रांसजेंडर के नाम से जानते हैं, इसे लाइनफेल्टर डिजीज़ कहते हैं। इसकी वजह से भी एक माइल्ड किस्म की Intellectual Disability हो सकती है, ठीक है जी। तो ये कुछ Genetic Causes हैं जिनकी वजह से Intellectual Disability हो सकती है। स्टूडेंट्स, इसके अलावा नंबर टू पे कुछ इन्फेक्शन या इन्फेक्शियस डिजीज़ेस हैं जो कि Intellectual Disability की एक बहुत बड़ी वजह है। बहुत सारे इन्फेक्शंस या इन्फेक्शियस डिजीज़ेस, मिसाल के तौर पर रुबेला। रुबेला एक डिजीज़ है जो रुबेला वायरस की वजह से होती है, ठीक है जी। रुबेला वायरस की वजह से रुबेला सिंड्रोम या रुबेला जो डिजीज़ होती है उसकी वजह से भी Intellectual Disability पैदा हो सकती है। वैसे तो रुबेला वायरस उतनी, मतलब डेंजरस मतलब डिजीज़ नहीं है अगर ये लेटर स्टेजेस में किसी को कोई से इन्फेक्ट हो जाता है रुबेला वायरस से, लेकिन अगर मदर्स इन्फेक्ट हो जाए रुबेला वायरस से और जो न्यू बॉर्न है वो फर्स्ट सिक्स वीक के अंदर रुबेला वायरस से इन्फेक्ट हो जाए तो रुबेला वायरस जो है बड़े ख़तरनाक किस्म के इसके जो उनसे हैं वो नताइज पैदा होते हैं न्यू बॉर्न के लिए, ठीक है जी। अब वैसे अब तो इसकी वैक्सीन मौजूद है, बड़ी आसानी से इसका ट्रीटमेंट पॉसिबल है, लेकिन अगर अर्ली स्टेजेस में न्यू बॉर्न जो है, जो फीटस है, अपनी कंसेप्शन के डेढ़ माह के अंदर अंदर अगर उसको रुबेला वायरस से वो इन्फेक्ट हो जाता है तो उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स पैदा हो जाती है, जिसमें ब्लाइंडनेस, डेफनेस और हमारी जो नर्वस सिस्टम है उसकी जो ग्रोथ है वो बड़ी बुरी तरह मुतासर होती है। इसकी वजह से Intellectual Disability पैदा हो सकती है। इसके अलावा एक और वायरस है साइटोमेगालो वायरस, वो भी इतना डेंजरस आम हालात में तो नहीं है, बड़ी कॉमन सी इन्फेक्शियस डिजीज़ है, लेकिन अगर ये न्यू बॉर्न से यानी प्रेग्नेंट मदर्स और उनसे आगे उनका जो न्यू बॉर्न्स हैं उनको यानी कि कंसेप्शन के बाद बिफोर बर्थ एक टाइम में अगर बच्चा जो उनसे इन्फेक्ट हो जाता है इस वायरस से भी, तो उससे भी बड़े ख़तरनाक किस्म के नताइज सामने आते हैं, जिसकी वजह से जो नर्वस सिस्टम है उसकी ग्रोथ पर बहुत बुरे असरात पड़ते हैं। और ऑब्वियसली अगर नर्वस सिस्टम की ग्रोथ पर बुरे असरात पड़े हैं तो Intellectual Disability के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसके अलावा number three sexually transmitted diseases हैं जी। सेक्सुअली Transmitted Diseases 25 के करीब डिजीज़ का एक ग्रुप है जो कि आम तौर पर कंटेजियस डिजीज़ हैं या ख़ास तौर पर वो सेक्सुअल एक्टिविटी की वजह से ट्रांसमिट होती हैं, इसलिए उन्हें सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ कहा जाता है। बहुत सी ऐसी डिजीज़ हैं जो कि प्रेग्नेंट मदर्स को सेक्सुअल कांटेक्ट या अदर टाइप ऑफ कंटेजन्स, ठीक है जी, कंटेजियस होने की वजह से यानी एक दूसरे को टच करने की वजह से वो ट्रांसमिट होती हैं। मिसाल के तौर पर साइफिलिस एक ऐसी डिजीज़ है जो कि एस टी डीज़ में फॉल करती है, यानी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ है। ये अगर जो प्रेग्नेंट मदर्स हैं वो उनको सेक्सुअल एक्टिविटी के दौरान ये डिजीज़ जो है ये ट्रांसमिट हो सकती है। इनिशियली तो ये सिर्फ रैशेज़ ही बनते हैं, लेकिन पेनलेस पेनलेस किस्म का रैश होता है, लेकिन बाद में आ, ये बड़े ख़तरनाक किस्म के इसके जो नताइज सामने आते हैं न्यू बॉर्न के लिए। स्पेशली न्यू बॉर्न की ग्रोथ पर, उसके नर्वस सिस्टम की ग्रोथ पर बुरा बुरे असरात पड़ते हैं, उस वजह से Intellectual Disability के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसके अलावा कुछ और इन्फेक्शियस डिजीज़ हैं, आ, मतलब बहुत सारी डिजीज़ हैं जो बर्थ के बाद भी असरअंदाज अगर हो जाएं तो उसकी वजह से भी Intellectual Disability पैदा हो सकती है। मिसाल के तौर पर इंसेफलाइटिस है जिसमें नर्वस सिस्टम जो है उसकी इन्फ्लेमेशन हो जाती है, और मेनिंजाइटिस है। मेनिंजाइटिस में भी जो मेनिंजेस या पेरिटोनियल मेम्ब्रेन्स हैं जिनमें ब्रेन लिपटा हुआ है उनके अंदर स्वेलिंग या इन्फ्लेमेशन पैदा होती है। तो इन दोनों की वजह से ही जो ब्रेन है उसकी ग्रोथ है वो मुतासर होती है, और ब्रेन की ग्रोथ अगर मुतासर होगी तो आईक्यू और अडेप्टिव बिहेवियर इन सब पर बुरे असरात पड़ेंगे, यानी Intellectual Disability इसकी ऑब्वियस आउटकम है, ठीक है जी।
नंबर फोर पे जी इंटॉक्सिकेशंस। इंटॉक्सिकेशन से मुराद है जहरीले मादे जो उनसे बॉडी में दाखिल होकर वो न्यू बॉर्न पर या बच्चे पर बुरे असरात डालें, उसकी नर्वस सिस्टम या उसकी ग्रोथ पर बुरे असरात डालें, तो इन्हें हम इंटॉक्सिकेशन या टॉक्सिसिटी कहते हैं, ठीक है जी, यानी कोई जहरीला मादा। तो जहरीले मादों में आमतौर पर कार्बन मोनोऑक्साइड, मरकरी और लेड, ठीक है जी, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो ख़ास तौर पर बॉडी के अंदर पाई गई हैं जिनका डायरेक्ट जो उनसे लिंक साबित हुआ है Intellectual Disability के साथ या डिलेड या सब नॉर्मल मेंटल ग्रोथ के साथ। अगर ये जो एलिमेंट्स हैं ये बॉडी के अंदर ज़्यादा पाए जाते हों, स्पेशली मरकरी और लेड वगैरह, तो उसकी वजह से नर्वस सिस्टम पर बुरे असरात पड़ते हैं और नर्वस सिस्टम पर अगर ऑब्वियसली बुरे असरात होंगे तो नव, नव, जो I Q और एडेप्टिव बिहेवियर पर बहुत बुरे असरात होंगे और यानी कि Intellectual Disability का ऑब्वियस आउटकम होगा, ठीक है जी। आ, मिसाल के तौर पर लेड जो है, यानी ये जो <clears throat> और रोगन वगैरह आमतौर पर में जो बड़ा एक एलिमेंट होता है वो लेड होता है, ठीक है जी। तो अगर बच्चे कोई ऐसी चीज़ मुंह में डाल लें या खा लें जिससे रोगन वगैरह यानी लेड बेसिकली बॉडी के अंदर ज़्यादा चला जाए तो वो नर्वस सिस्टम को डैमेज करता है और उससे Intellectual Disability पैदा हो सकती है। इसीलिए ये एहतियात की जाती है कि खिलौने वगैरह या इस तरह की जो चीज़ें हैं वो बच्चे मुंह में ना डालें, स्पेशली जो लो क्वालिटी की जो चीज़ होगी वो उसमें लेड अगर बच्चा उनको इंजेस्ट कर लेता है, आ, उसकी इंजेक्शन हो जाती है, तो वो नर्वस सिस्टम तक पहुंचकर नर्वस सिस्टम को नुकसान पहुंचा सकता है, ठीक है जी। इसके अलावा इंटॉक्सिकेशन में अगर मदर्स जो प्रेग्नेंट मदर्स हैं वो आ, किसी किस्म के टोबैको या अल्कोहल का अब्यूज़ करती हैं, टोबैकोज़ या अल्कोहल अब्यूज़ की वजह से भी जो न्यू बॉर्न है या जो फीटस है उसकी ग्रोथ पर बुरे असरात पड़ते हैं। और अल्कोहल की वजह से तो बल्कि एक डिज़ीज़ है fetal alcohol syndrome, F A S, fetal alcohol syndrome, ये हो जाती है जिसकी वजह से नर्वस सिस्टम डैमेज होता है और नर्वस सिस्टम डैमेज होगा तो ऑब्वियसली Intellectual Disability की वजह से पैदा हो सकती है। इसके अलावा Intoxications में हम ब्लड इनकम्पैटिबिलिटी को भी शामिल कर सकते हैं। अगर मदर और न्यू बॉर्न के ब्लड में इनकम्पैटिबिलिटी है तो उसकी वजह से भी Intellectual Disability पैदा हो सकती है। इसके अलावा एक्सरेज और रेडिएशंस का जो इस्तेमाल है वो भी बॉडी के अंदर केमिकल चेंजेस पैदा करता है, यानी इंटॉक्सिकेशन का बायस बनता है, इसकी वजह से भी Intellectual Disability पैदा हो सकती है, ठीक है जी। तो ब्लड के इनकम्पैटिबिलिटी, ड्रग्स, इसके अलावा इन जनरल ड्रग्स, ड्रग्स का जो अब्यूज़ है, यानी ड्रग्स से मुराद आम जो दवाइयाँ हैं, अगर मदर्स वो दवाइयाँ भी ज़्यादा इस्तेमाल करें, प्रेग्नेंट मदर्स ऑब्वियसली, तो उसके बहुत बुरे असरात पड़ते हैं न्यू बॉर्न यानी फीटस पर, ठीक है जी। उसकी ग्रोथ बुरे तरीके से मुतासर होती है। इसलिए प्रेगनेंसी के दौरान जो मेडिसिन है वो बड़ी एहतियात से इस्तेमाल की जाती है डॉक्टर के वजह। इवन सिंपलेस्ट जो इश्यूज़ होते हैं, कोई स्किन के ऊपर एलर्जी भी हो गई है, उसकी भी मेडिसिन मदर अपनी मर्ज़ी से नहीं खा सकती, क्योंकि उसके न्यू बॉर्न यानी फीटस की ग्रोथ पर बुरे असरात पड़ते हैं। इसके अलावा जो छोटा बच्चा होता है उसको तो मदर फीड के अलावा तो इवन पानी तक को मना किया जाता है, लेकिन हमारे यहाँ तो घुट्टी और और बहुत कुछ जो है अर्ली एज में स्टार्ट करवा दिया जाता है। ये जो आर्टिफिशियल मिल्क वगैरह जो होते हैं ये शुरू करवा दिए जाते हैं, जिसकी वजह से बच्चों को बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं। लेकिन इसके अलावा अगर बच्चे को बड़ी हैवी डोसेज दी जाए शुरू में ही एंटीबायोटिक्स की, तो वो बच्चे के जो नर्वस सिस्टम है उस पर बुरे असरात डालती है। इसलिए छोटे बच्चे को दवाइयाँ भी बहुत एहतियात, इसीलिए छोटे बच्चों की डोज बहुत लो होती है और डिफरेंट होती है दवाई एडल्ट्स के मुकाबले में, ठीक है जी। अगर आप सिंपल कोई पैनाडोल ले ले लें तो उनके लिए एक पैनाडोल सिरप होगा, बड़ों के लिए पैनाडोल की टैबलेट्स होंगी, ठीक है। वो सिरप जो है उसकी उसमें जो क्वांटिटी है या उसकी जो डोजेज है वो बड़ी लो है, ठीक है जी। तो क्योंकि छोटे बच्चों को ज़रा भी अगर हैवी डोजेज मिल गई दवाई की तो उनके नर्वस सिस्टम को मुतासर कर सकती है, जिसकी वजह से Intellectual Disability हो सकती है, ठीक है जी। तो ये इंटॉक्सिकेशन के अंदर बहुत सारी इस तरह की चीज़ें हैं जो कि Intellectual Disability का बायस बनती हैं। नंबर फाइव इसके अलावा है जी Traumas। Traumas से मुराद है किसी किस्म का डायरेक्ट डैमेज होना नर्वस सिस्टम को। डायरेक्ट डैमेज वो किसी एक्सीडेंट की वजह से हो सकता है, किसी चीज़ कोई फूड या न्यूट्रिशन की कमी की वजह से हो सकता है, ऑक्सीजन की कमी, किसी भी तरीके से अगर ब्रेन को डायरेक्ट डैमेज पहुंचता है तो इन्हें हम ट्रॉमा कहते हैं। ट्रॉमा से मुराद आमतौर पर सदमा होता है, ठीक है जी। लेकिन यहाँ सदमे से मुराद नर्वस सिस्टम को फिजिकल डैमेज है। तो नर्वस सिस्टम को फिजिकल डैमेज कई तरीके से पहुंच सकता है। मिसाल के तौर पर नंबर वन अगर हम बात करें तो एस्फेक्सिया। एस्फेक्सिया एक जनरल ऑक्सीजन की डेप्रीवेशन है, यानी ऑक्सीजन की अगर आ, में बच्चे को जो न्यू बॉर्न है उसको कमी वाक़ हो जाए उसमें, उसके टिश्यूज़ में, उसको प्रॉपर ऑक्सीजन ना मिल सके, यानी स्पेशली वो ट्यूब जो मदर की बच्चे के साथ अटैच होती है जिसे बर्थ के टाइम काटा जाता है, अम्बिलिकल कॉर्ड, उसके थ्रू जो फूड वगैरह है वो बच्चे को ट्रांसमिट होती है और उसी के थ्रू फिर उसे ऑक्सीजन भी मिलती है। बाज़ औक़ात वो अम्बिलिकल कॉर्ड जो है वो सप्रेस हो जाती है, या बच्चे जब प्रेगनेंसी के दौरान पोजीशन चेंज कर रहा होता है तो उस दौरान वो अम्बिलिकल कॉर्ड जो है वो उसके गले के गिर्द भी लिपट सकती है। इस तरह की कई प्रॉब्लम्स की वजह से ऑक्सीजन की जो सप्लाई है वो उस उस पर वो फ़र्क पड़ जाता है, या वो कम हो जाती है या बिल्कुल नहीं हो पाती। अगर बिल्कुल ना हो पाए तो ऑब्वियस उसकी आउटकम जो डेथ होगा, लेकिन अगर वो उसमें इन जनरल कमी हो जाए तो वो इसे हम एस्फेक्सिया कहेंगे, जिसकी वजह से जो नर्वस सिस्टम की ग्रोथ है वो डैमेज होगी, ठीक है जी।
एस्फेक्सिया के अलावा नंबर टू है जी कोई डिलीवरी के इश्यूज़ हैं। डिलीवरी के वक्त बहुत सारे एक्सीडेंट्स हो सकते हैं, मिस हैंडलिंग हो सकती है स्कल वगैरह की at the time of delivery, क्योंकि ऑब्वियसली बच्चे को अगर डिलीवरी करवाई जा रही है तो लेबर के अंदर अगर जितने भी प्रॉब्लम्स आएंगे, जो इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह यूज़ किए हैं वो अगर प्रॉपरली डिसइनफेक्ट ना किए गए हों, या कोई किसी इंस्ट्रूमेंट के लगने से ही कोई डैमेज हो जाए, या न्यू बॉर्न को मिस हैंडल किया जाए किसी तरीके से, तो उसकी जो डिलीवरी के इश्यूज़ हैं उसकी वजह से भी नर्वस सिस्टम या ब्रेन की ग्रोथ पर या उसको डायरेक्ट डैमेज पहुंच सकता है और डायरेक्ट उसको डैमेज पहुंचने से Intellectual Disability हो सकती है। ठीक है जी। इसके अलावा जब नॉर्मल बर्थ नहीं होती बेबी की तो ब्रीच एक्सट्रैक्शन करवाई जा करवानी पड़ सकती है, वेंटाउस करवाना पड़ सकता है। ठीक है जी। आ, इसके अलावा और कई किस्म की जो सी हैं वो ऑब्स्टेट्रिकल मेथड्स जो उनसे यूज़ किए जा सकते हैं। ऑब्स्टेट्रिकल मेथड से मुराद है कि अगर नॉर्मल बर्थ जो बच्चे की जैसे होती है जिस प्रोसीजर से, अगर उस तरीके से ना हो तो उसे किसी और तरीके से बेबी को जो है वो उसकी डिलीवरी करवाई जाती है, तो उन तमाम मेथड्स को ऑब्स्टेट्रिकल मेथड्स कहा जाता है। ठीक है जी। तो उसके अंदर सिजेरियन मेथड भी है, कट लगा के डायरेक्ट ही बेबी की बर्थ करवा ली जाती है, वो भी बच्चे के लिए आ, मतलब हार्मफुल है, आ, क्योंकि जिस सप्रेशन से या प्रेस से गुजर कर बच्चा अगर उसकी डिलीवरी होती है तो उसके अंदर से वो जो सारे फ्लूइड्स वगैरह हैं वो बाहर निकल आएंगे और उसकी जो बॉडी प्रेस होने से उसकी जो मूवमेंट पैदा होगी, उसको सांस लेने में आसानी होगी, बच्चा जो सा उसमें वो रोएगा पैदा होता ही। ठीक है जी। तो उसकी वजह से बॉडी में स्ट्रेंथ आएगी और उसका जो हार्ट है और जो लंग्स हैं वो प्रॉपर फंक्शन करना शुरू कर देंगे। ठीक है जी। तो डिलीवरी के बहुत सारे इश्यूज़ हैं। वेंटाउस से मुराद है सक्शन क्रिएट करके बच्चे को जो है बाहर निकाला जाता है, उसके हेड को एक कप लगा कर। अगर आप लोगों ने मूवी देखी होगी मोस्ट प्रॉब्ली थ्री इडियट्स, तो उसके लास्ट सीन्स में जिस तरीके से डिलीवरी करवाई जाती है सक्शन क्रिएट करके, तो उसे वेंटाउस कहा जाता है। इसके अलावा ब्रीच एक्सट्रैक्शन भी हो सकती है। ब्रीच एक्सट्रैक्शन से मुराद है कि जब ट्विंस पैदा होते हैं तो एक बेबी की बर्थ अगर नॉर्मल होगी और दूसरे की पोजीशन अगर ठीक नहीं है, आमतौर पर बेबी की पोजीशन होती है कि उसका हेड डाउन होता है तो उसको आसानी से उसकी वो एक्सट्रैक्शन हो सकती है, लेकिन अगर हेड की बजाय लेग्स डाउन हो उस तरीके से और बच्चे की डिलीवरी करवाना कंपलसरी भी हो जाए कि जल्दी डिलीवरी करवाई जाए, तो फिर जो सी है वो आ, उसी पोजीशन में उसकी डिलीवरी करवा दी जाती है, इसे ब्रीच एक्सट्रैक्शन कहा जाता है। ठीक है जी। तो आ, इसकी वजह से भी जो है वो प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। ठीक है जी। तो इस तरह की डिलीवरी के इश्यूज़ की वजह से आ, कई प्रॉब्लम्स आ सकती हैं इस आ, और बच्चा जो है उसके नर्वस सिस्टम डैमेज हो सकता है, इस वजह से Intellectual Disability पैदा हो सकती है।
इसके अलावा प्री मेच्योर और पोस्ट मेच्योर बर्थ जो है वो भी Intellectual Disability की एक वजह हो सकती है, यानी ट्रॉमा इसकी वजह से भी हो सकते हैं। अगर बहुत, अगर प्री मेच्योर बर्थ हो जाए, आ, बच्चा जो है वो उसकी डिलीवरी आमतौर पर नाइन मंथ्स के बाद होती है, लेकिन अगर वो सिक्स या सेवन मंथ्स के बाद ही हो जाए तो वो जो एनवायरनमेंट है उसके साथ कोप करने के काबिल नहीं होता और ख़ास तौर पर उसको सांस लेने में मसला होता है। इसीलिए आमतौर पर उन्हें वो, वो ट्यूब्स वगैरह के अंदर या वो शीशे वगैरह के अंदर रखा जाता है, ठीक है जी, आ, ताकि वहाँ वो प्रॉपरली उनकी जो है ये हो सके, रेस्पिरेशन हो सके। तो रेस्पिरेशन नहीं हो पाती, एनॉक्सिया हो जाता है। एनॉक्सिया यानी डेप्रीवेशन ऑफ ऑक्सीजन। ऑक्सीजन अगर बिल्कुल ना मिले तो इसे एनॉक्सिया कहते हैं। आ, तो इसकी वजह से या तो डेथ हो जाती है या फिर नर्वस सिस्टम डैमेज हो जाता है, ठीक है जी। और नर्वस सिस्टम डैमेज होगा तो फिर ऑब्वियस सी बात है कि Intellectual Disability हो जाएगी। पोस्ट मेच्योर बर्थ भी हो जाती है अक्सर, अगर डिलीवरी नाइन्थ मंथ से भी डिले हो जाए, ज़्यादा डिले को टेन मंथ्स पे चली जाए, तो बेबी को जो in the womb of the mother oxygen की जो प्रोविज़न है वो प्रॉपर नहीं हो पाती, इसकी वजह से भी एनॉक्सिया हो जाता है, ठीक है जी। और नर्वस सिस्टम डैमेज होता है, नर्वस सिस्टम डैमेज होगा तो Intellectual Disability हो जाएगी, ठीक है जी। इसके अलावा एनॉक्सिया बजाते खुद, ये ज़रूरी नहीं कि ये एट बिफोर बर्थ ही हो एनॉक्सिया या at the time of birth या शॉर्टली आफ्टर बर्थ हो, ये लाइफ में किसी भी स्टेज पर हो सकता है। ऑक्सीजन की डेप्रीवेशन, ऑक्सीजन ना मिलना एनॉक्सिया कहलाता है। एस्फेक्सिया होता है टिश्यूज़ में ऑक्सीजन की एक ग्रेजुअल सी कमी या कम पहुंचना। एनॉक्सिया होता है बिल्कुल ही ऑक्सीजन ना पहुंचना, ठीक है नहीं। वो अगर कोई डूब रहा हो उसके दौरान भी उसे एनॉक्सिया हो जाएगा, एनॉक्सिया हो जाएगा। अगर कोई किसी को कोई हार्ट का प्रॉब्लम है उसके दौरान भी उसे एनॉक्सिया हो सकता है। इस तरह के कई इश्यूज हैं जिसके दौरान एनॉक्सिया हो सकता है। और एनॉक्सिया होने की वजह से ब्रेन को प्रॉपर जब ऑक्सीजन नहीं पहुंचती तो ब्रेन प्रॉपर फंक्शन नहीं कर सकता या ब्रेन सेल्स डैमेज होना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से Intellectual Disability पैदा हो सकती है। इसके अलावा जनरल एक्सीडेंट्स भी हो सकते हैं ट्रॉमा के अंदर, मतलब डायरेक्ट हेड पर कोई इंजरी आ गई है उसकी वजह से ब्रेन डैमेज हो जाएगा और Intellectual Disability पैदा हो सकती है। इसके नंबर सिक्स है जी metabolic and endocrine problems. Metabolic भी बहुत सारे इश्यूज हैं जिनकी वजह से Intellectual Disability हो जाती है। मिसाल के तौर पर फिनाइल कीटोनूरिया में मेट, प्रोटीन मेटाबॉलिज्म में प्रॉब्लम आ जाती है। प्रोटीन जो है फिनाइल एलेनाइन उसको डाइजेस्ट करने के लिए जो अमाइनो एसिड चाहिए वो प्रोड्यूस नहीं हो रहा और उसकी वजह से फिनाइल एलेनाइन बॉडी के अंदर, ब्रेन के अंदर एक्यूमुलेट हो जाती है और फिर वो ब्रेन सेल्स को डैमेज करती है और Intellectual Disability पैदा करती है। इसके अलावा हाइपोथायरॉयडिज्म जो है, आ, आ, इसके अलावा टे सेक्स डिसऑर्डर भी एक मेटाबॉलिज्म की प्रॉब्लम है, वो फैट मेटाबॉलिज्म की प्रॉब्लम है, ठीक है जी, टे सेक्स डिसऑर्डर। तो उसमें भी जो उनसे वो एम्ब्रियो की एक्टोडर्मल लेयर जो है वो डैमेज होती है और उसकी वजह से बाद में बहुत सारी प्रॉब्लम्स पैदा हो जाती हैं, ठीक है जी। आ, इसके अलावा जो अगर जो Endocrine Problems की बात की जाए तो हाइपोथायरॉयडिज्म या जिसे हमने क्रेटिनिज्म के नाम से पहले डिस्कस किया है, उसमें जो थायराइड ग्लैंड है वो उसकी एक्टिविटी जो सी वो मुतासर हो जाती है, वो प्रॉपर फंक्शन नहीं करता, जिसकी वजह से ग्रोथ मुतासर होती है। और ग्रोथ में जहाँ फिजिकल ग्रोथ है वहाँ ऑब्वियसली मेंटल ग्रोथ भी है, नर्वस सिस्टम की ग्रोथ भी है, वो भी मुतासर होती है। और नर्वस सिस्टम की ग्रोथ मुतासर हो तो ऑब्वियसली Intellectual Disability पैदा हो जाएगी। नंबर सेवन है जी Tumours. बॉडी के अंदर किसी भी किस्म के जो Tumours बनने होते हैं, ख़ास तौर पर अगर वो Tumours ब्रेन के अंदर बन जाएं तो नर्वस सिस्टम जो है वो डैमेज हो जाएगा। नर्वस सिस्टम डैमेज होगा तो Intellectual Disability पैदा हो जाएगी। Tumours की एक ग्लेयरिंग एग्जांपल ट्यूबरस स्क्लेरोसिस है, ठीक है जी, जिसे एपिलोया भी कहते हैं। इसमें जो उनसे जो स्किन है या उसमें Tumours पैदा हो जाते हैं बॉडी के अंदर, एक्टोडर्मल लेयर बनते वक्त ही वो नुकसान पहुंच जाता है उसको, बाद में फिर वो स्किन के कई प्रॉब्लम्स आते हैं और स्किन के अंदर कई किस्म के Tumours बन जाते हैं। वो Tumours इन जनरल बॉडी के अंदर किसी भी जगह पर बन सकते हैं, लेकिन वो इसी तरह वो ब्रेन के अंदर भी बन जाते हैं। और जब ब्रेन के अंदर किसी इस तरह की कोई वो पैदा हो जाएगी बॉडी या कोई ट्यूमर पैदा हो जाएगा तो नर्वस सिस्टम को, ब्रेन को डैमेज करेगा और फिर वो Intellectual Disability का बायस बनेगा। इसके अलावा मैक्रोसिफेली, माइक्रोसिफेली और हाइड्रोसिफेली, ये तीनों भी Tumours की ही कुछ टाइप्स हैं जिनके अंदर बॉडी के अंदर यानी ब्रेन के अंदर, नर्वस सिस्टम के अंदर Tumours बन जाते हैं या उसको नुकसान पहुंचता है, ठीक है जी, और इसकी वजह से Intellectual Disability पैदा हो सकती है। ये स्टूडेंट्स कुछ Organic या Biological Causes जिन्हें हमने डिटेल से डिस्कस कर लिया, कुछ Psychological Causes भी हैं, यानी एनवायरनमेंट के अंदर फैमिली एनवायरनमेंट और पेशेंट पेरेंट्स के एटीट्यूड, इसमें भी बहुत सी ऐसी चीज़ें हो सकती हैं, या सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस, इस तरह की चीज़ें जो हैं वो भी Intellectual Disability की वजह बन सकती हैं। वो इतनी ऑब्वियस तो नहीं है लेकिन उनका रोल भी इंपॉर्टेंट है। मिसाल के तौर पर अगर बच्चे की प्रॉपर केयर ना करें पेरेंट्स, ठीक है जी, एक बच्चा है उसकी प्रॉपर केयर की जाती है, उसकी हर चीज़ का ख्याल रखा जाता है, और एक वो जिसको उसके हाल पे छोड़ दिया जाए तो ऑब्वियसली उस बच्चे के जिसको उसके हाल पर छोड़ दिया गया और कि ठीक है ये अब पाली जाएगा और उसकी उतनी केयर ना की जाए तो वो उसकी इन जनरल डेवलपमेंट पर और ग्रोथ पर बुरे असरात डालती है। इसी तरह वो उसकी नर्वस सिस्टम की ग्रोथ पर बुरे असरात डालेगी और जो सा वो Intellectual Disability का शिकार हो सकता है। इसके अलावा बच्चे की जो पैदाइश के बाद अगर न्यूट्रिशन वगैरह प्रॉपर ना हो, पॉवर्टी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, पॉवर्टी की वजह से सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस जो है वो डाउन अगर हो और उसकी वजह से पॉवर्टी की वजह से जो है वो न्यूट्रिशन प्रॉपर ना हो, न्यूट्रिशन के अलावा और बहुत सारे इसके साथ लिंक्ड इश्यूज़ आ जाते हैं जिसकी वजह से बच्चे की ग्रोथ पर बुरे असरात पड़ते हैं और Intellectual Disability का शिकार वो हो सकता है, इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्सेस का शिकार हो सकता है, न्यूट्रिशन में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। इसकी वजह से ये एक विशियस सर्कल चल जाता है कि अगर पॉवर्टी आ जाए तो ऐसा बच्चे के आगे से फर्दर शादी भी फिर एक उसी तबके के शख्स से होगी और फिर उनके जो ऑफस्प्रिंग्स होंगे वो फर्दर और ज़्यादा मिजरी का शिकार होंगे। तो जितनी वो मिजरी का शिकार होंगे उतना ही वो ज़्यादा उनकी ग्रोथ और डेवलपमेंट जो है उस पर बुरे असरात पड़ेंगे। ठीक है जी, तो ये कुछ Psychological Causes हैं। इसके अलावा बच्चा जो है सोशो इकोनॉमिक स्टेटस की वजह से कॉम्प्लेक्सेस या इन्फीरियरिटी इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार हो सकता है आ, और इस तरह के कई इश्यूज जो उनसे बच्चे की साइकी के साथ आ सकते हैं जो अल्टीमेटली Intellectual Disability में एक बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये कुछ बायोलॉजिकल और Organic और Psychological Causes थे जो कि Intellectual Disability की वजह बन सकते हैं। पहले वीडियो बहुत लंबी हो गई है, फर्दर किसी चीज़ की अगर आप लोगों ने डिटेल आपने मालूम करनी हो तो आप मुझसे मैसेज कर सकते हैं, इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं या मुझे ग्रुप के अंदर वॉइस मैसेज कर लें। ठीक है जी, तो किसी बात की अगर फर्दर आपने डिटेल। ओके स्टूडेंट्स, फिलहाल के लिए इतना ही। Thank you, अल्लाह हाफिज़।